हेलो स्टूडेंट्स, तो आप सभी लोग तैयार हो गए होंगे JEE ADVANCED के लिए। दो दिन अब आपके पास बचे हैं और ये दो दिन अब आपको पढ़ने में नहीं, अपने एग्जाम को स्ट्रेटेजाइज करने में लगाने हैं। आपको वो अपनी वो स्ट्रेटेजी बनानी है, आपको वो एग्जाम टेम्परामेंट डेवलप करना है। जिस दिन आपका डी डे होगा उस दिन जाकर आप उसे डिलीवर कर पाए, बस यही चीज़ पे आपको काम करना है। तो अगले दो दिनों तक आपको क्या करना है, आपको समझनी है psychology of JEE advanced paper. जी हाँ, JEE ADVANCED पेपर को आपको कैसे टैकल करना है, कैसे आपको अपना प्लान ए एग्जीक्यूट करना है, और अगर आपका बनाया हुआ प्लान ए कहीं पर फेल होता आपको दिख रहा है तो आपके अंदर इतना टेम्परामेंट होना चाहिए कि आप सिचुएशन को इंप्रोवाइज करके प्लान बी को एक्टिवेट कर पाए। तो बहुत छोटी छोटी माइन्यूट सी चीजें हैं जिनके ऊपर आपको ध्यान देना है। कुछ फाइनल टिप्स मेरी तरफ से आप लोगों के लिए, ताकि आप अपने JEE ADVANCED पेपर को बहुत अच्छा करके आए। वैसे आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी है, आप लोगों ने बहुत अच्छा काम कर लिया है। खुद पे भरोसा रखें, खुद पे कॉन्फिडेंस रखें। ये वो एग्जाम है जहां पर आपको सब्जेक्ट नॉलेज के साथ साथ आपका एक्चुअल जो एटीट्यूड होता है towards problem solving, towards pressure condition, आप कैसे काम करते हैं, अंडर प्रेशर आप कितना एफिशिएंटली काम करते हैं, वो सारी चीजें चेक की जाती है एग्जाम के अंदर। तो ये स्टार्ट करते हैं एक एक पॉइंट के साथ और देखते हैं किन किन चीजों के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए while finalising the preparation of JEE advance. तो JEE ADVANCED 2022 के लिए ये कुछ इंपॉर्टेंट tips है जिन पे आपको ध्यान देना चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कई स्टूडेंट्स ने पहले भी ये गलतियां की है, आप ये गलती बिल्कुल मत करना। जी हाँ, इंस्ट्रक्शंस को आपको ऐसे पढ़ना है जैसे आप एक 100 करोड़ की डील साइन कर रहे हैं। 100 करोड़ की डील साइन करते टाइम आप जितने बार उसको चेक करते हैं, जितना जितना फोकस के साथ आप उस डील को पढ़ते हैं, उतना ही फोकस के साथ आपको JEE ADVANCED के इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना है। क्योंकि आप भी जानते हो, ये मैं भी जानता हूँ और ये पूरा संसार जानता है कि JEE ADVANCED के पेपर में कभी भी पैटर्न क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, आप उसे प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो। छोटे मोटे चेंजेस हर साल उसके अंदर दिखते रहते हैं। इसलिए जैसे ही आपके पास पेपर के इंस्ट्रक्शंस आते हैं उन्हें बिल्कुल ऐसे पढ़े जैसे कि आप 100 करोड़ की एक डील साइन करने वाले हैं। इसके पॉजिटिव, नेगेटिव, ऊपर नीचे 360 डिग्री आप ढूंढ के सोच के आगे उसको साइन करते हैं। एग्जैक्टली उसी तरह से आपको पेपर वन और पेपर टू दोनों के इंस्ट्रक्शंस को बहुत अच्छे से पढ़ना है। उन्हें लाइट मत लेना, कैजुअली मत पढ़ना। पता पड़ रहा है आपकी सारी मेहनत सिर्फ इसलिए वेस्ट हो गई क्योंकि आपने इंस्ट्रक्शंस को ठीक से नहीं पढ़ा था। समझे मेरी बात को? तो बहुत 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 क्रूशियल और बहुत इंपॉर्टेंट है। जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी। जी हाँ, साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी का मतलब क्या है? क्योंकि हम जानते हैं कि एडवांस में कभी भी कुछ भी नया आ सकता है, नए टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसे आपने देखा था कि एक बार थ्री कॉलम मैचिंग आई थी, जो थ्री कॉलम मैचिंग थी वो बिल्कुल नई थी लोगों के लिए और कुछ स्टूडेंट्स में फेल हो गए। सब्जेक्ट आते हुए भी, कंसेप्ट आते हुए भी, आंसर आते हुए भी वो उनको मैच नहीं कर पाए। कई बार ऐसा होता है कि जब नए पैटर्न का क्वेश्चन आता है, कंसेप्ट वही रहता है जो आपने जाने कितनी बार प्रैक्टिस किया हुआ है, लेकिन उसको एक नए तरीके से आपके सामने पेश किया जाता है और उसके अंदर कई लोग फंस जाते हैं। तो जब आपके पास पेपर आए, आपने इंस्ट्रक्शंस बहुत अच्छे से पढ़ लिए हैं और आप पेपर को एनालाइज करो कि आपको कहां से शुरू करना है, और कहीं पर भी आपको नए पैटर्न का क्वेश्चन दिखता है तो उसे पहले अटेम्प्ट करने की कोशिश ना करें।
सबसे पहले आप जिन क्वेश्चंस के साथ फेमिलियर, जिस पैटर्न के साथ फेमिलियर हैं, पहले आपको उन क्वेश्चंस को करना चाहिए जिससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो, आपको पता लगे कि हाँ यार ये सब्जेक्ट को तो मैं टैकल कर सकता हूँ। फिर आप नए पैटर्न के क्वेश्चन को आराम से पढ़ सकते हो। So keep new pattern questions for later and attempt familiar pattern questions first. सबसे पहले आपको उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहिए जिनके ऊपर बेस्ड आपने साल भर प्रैक्टिस की है, जिनके कंसेप्ट को आपने बहुत अच्छे से किया हुआ है, रिवाइज किया हुआ है, आपका बहुत अच्छी उसकी स्ट्रेंथ उस पर ग्रिप है आपकी, उन क्वेश्चंस को आप सबसे पहले करें। तो जब आपके पास सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंस आएगा तो आप नए पैटर्न के क्वेश्चन से भी आसानी से क्या कर सकते हैं, डील कर सकते हैं। तो साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अगर आप नए पैटर्न का क्वेश्चन आपने पहले ही शुरू कर दिया और बाय चांस आप उसमें फंस गए तो भैया आपका पेपर खराब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, आप कॉन्फिडेंस लूज कर जाओगे, आप उस लूप में फंस जाओगे, यार मुझसे ये नहीं हुआ, मुझसे बाकी क्वेश्चन होंगे नहीं, आपका दिमाग उसी लूप के अंदर घूमता रहेगा। तो पहली बात तो उस लूप में एंटर ही मत करो, और बाय चांस अगर आप गलती से उस लूप में एंटर कर गए हो तो जितना जल्दी हो सकता है उस लूप को ब्रेक कर दें, अदरवाइज आप अपना पेपर खराब करके आ सकते हैं। तो साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नए पैटर्न के क्वेश्चंस को बाद में अटेम्प्ट करना है और जो आप जानते हो, जो आप अच्छे से जिनसे वाकिफ हो, उन क्वेश्चंस को आपको सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। It's all about confidence. आपका जैसे जैसे कॉन्फिडेंस बूस्ट होता जाएगा आप आगे एक्यूरेसी के साथ बढ़ते जाएंगे। Learn to move on. जी हाँ, आपको ऐसे नहीं कि माइक्रोस्कोप लेके बैठ गए कि आज तो इसी क्वेश्चन की सारी कमियां ढूंढ लूंगा। ऐसा कई बार होता है कि हम कुछ क्वेश्चंस को दिल से लगा लेते हैं, दिल से लग जाता है, भाई क्वेश्चन है, हाँ गर्लफ्रेंड नहीं है, है ना। छोड़ना सीखो, छोड़ना सीखो। आपको पता है कि आपके पास लिमिटेड टाइम है। अगर आप एक ही क्वेश्चन में आपने 10-12 मिनट वेस्ट कर दिया और आपने उस क्वेश्चन को सॉल्व भी कर लिया तो क्या फर्क पड़ता है, है ना। आपसे बहुत सारे लोग आगे जा चुके हैं। भाई ऐसा नहीं करना है। आप अपना टाइम डिसाइड करें, 2 मिनट, 2.5 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट, जो भी आपने करना है। उसके बाद अगर वो क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहा है तो आप उस क्वेश्चन को छोड़ दें। उस पर आप मार्क कर सकते हैं कि बाद में अगर मेरे पास टाइम बचेगा तो मैं वापस आके इसे कर लूंगा, ठीक है। लेकिन आपको किसी क्वेश्चन को अननेसेसरी बहुत सारा टाइम नहीं देना है। आपको अंदर से आवाज़ आएगी कि यार ये सॉल्व हो जाएगा, बस अभी होने ही वाला है, बस अभी होने ही वाला है। लेकिन ऐसे क्वेश्चंस को दिल पे पत्थर रखकर छोड़ना सीखें, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में बहुत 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 पीछे ले जाएंगे। मैं एक और चीज़ बता दूं, ऐसा जनरली तब होता है जब हम 100% पेपर अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं। नहीं नहीं, आप पहले अपना एक टारगेट सेट करके जाओ कि 18 क्वेश्चंस में से आपको कितने क्वेश्चंस करने हैं, 15 करने हैं, 16 करने हैं, 12 करने हैं, 13 करने हैं। जो आपको लगता है कि हाँ ये करके मैं खुश हूँ, अब मेरे को क्लियर है कि मैंने 13 क्वेश्चन सही कर दिए तो मेरा सिलेक्शन तो कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद आपके पास जो एक्स्ट्रा टाइम बचेगा उनमें आप वो बाकी के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो पहले एक सेटिस्फेक्शन, आपका जो भी रेंज चल रहा है, आपके जो भी मार्क्स रेंज चलती है जनरली मॉक टेस्ट के अंदर, उसी रेंज के अंदर आप पहले डिसाइड कर लो। जैसे मान लो <clears throat> आप हर बार मॉक टेस्ट के अंदर 12 क्वेश्चन सही करके आते हो, तो आप मेन JEE ADVANCED का जो पेपर होगा उसमें भी पहले 12 क्वेश्चन सही करने की कोशिश कर लो। 12 क्वेश्चन सही करने के बाद आपको लगता है कि टाइम बचा है, तो किसने मना किया, बाकी के 6 क्वेश्चंस भी आप अटेम्प्ट करें और उनमें से भी आप जो 2-3 एक्स्ट्रा निकाल के लाएंगे वो आपके लिए बोनस होगा। लेकिन किसी भी क्वेश्चन में अटक कर अगर आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो आप अपनी रैंक को बहुत पीछे ले जाने वाले हैं। So learn to move on, दिल पे पत्थर रखें। हो सकता है आपको लगे कि क्वेश्चन आपसे हो जाएगा बट नहीं हो पा रहा है, तो उस क्वेश्चन को छोड़कर आप अगले क्वेश्चन के ऊपर मूव कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखना। ये देखें, be loyal to a question. Be loyal to a question का मतलब क्या है कि जब आप एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं तो उस टाइम पर आपके दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि यार वो क्वेश्चन मुझसे नहीं हुआ था, वो गया वो गया। अब उसकी नेगेटिविटी को आप इस क्वेश्चन के अंदर इंट्रोड्यूस ना करें। हर क्वेश्चन आपके लिए एक नया क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन करने के बाद चाहे वो आपसे सही हुआ हो, चाहे वो गलत हुआ हो, चाहे वो आपसे नहीं हुआ हो, एक लंबी सांस लें और अगले क्वेश्चन पे मूव कर जाए कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए एक नया चैलेंज है। उसको एक ब्रांड न्यू चैलेंज की तरह लो, उसको उसी तरह एक्सेप्ट करो, उसको उसी तरह ट्रीट करो और उस क्वेश्चन को उसी तरह से सॉल्व करो। सो ऐसा नहीं है कि आपने पुराना क्वेश्चन आपसे चार क्वेश्चन लाइन से नहीं हुए तो आप सोच रहे हो अरे यार मुझसे चार क्वेश्चन तो हुए ही नहीं, तो अब तो मुझसे पांचवा क्वेश्चन भी नहीं होगा। नहीं, यही टेम्परामेंट है, यही वो चीज़ें हैं। हो सकता है कई बार वो आपका एग्जाम टेम्परामेंट बिगाड़ने के लिए शुरुआत के दो तीन क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट डाल दें, तो आप थोड़ा और आगे बढ़ो और क्वेश्चंस को देखो, देखो कौन सा क्वेश्चन आप कर सकते हो। तीन क्वेश्चन लाइन से नहीं हुए तो चौथा क्वेश्चन बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट की तरह लो। जरूरी नहीं है फोर्थ नंबर क्वेश्चन हो, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन भी हो सकता है। ऐसा क्वेश्चन सेलेक्ट करो जिससे आपको देखकर फील आती है कि हाँ यार इस क्वेश्चन का कंसेप्ट मुझे अच्छे से आता है और मैं इस क्वेश्चन को कर सकता हूँ। लेकिन जब आप एक क्वेश्चन कर रहे हैं तो उस टाइम पर आपको सिर्फ उसी क्वेश्चन के ऊपर फोकस करना चाहिए, ठीक है। So be loyal to a question, उस टाइम पर आप किसी और क्वेश्चन के बारे में ना सोचें, ठीक। चलिए, बहुत ही बढ़िया। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो JEE ADVANCED के पेपर के टाइम पे होती है, reading and misinterpretation. Generally हमारी आदत जो होती है बड़ी कैजुअल होती है। जब हम क्लासरूम में क्वेश्चन कर रहे होते हैं या प्रैक्टिस के टाइम पे क्वेश्चन कर रहे होते हैं तो हम पढ़ते पढ़ते गलत डेटा रीड कर जाते हैं, आंसर टिक करके देखते हैं अरे यार ओ शिट मैंने तो ये गलत रीड कर लिया था, ये तो सिली मिस्टेक हो गई। नहीं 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 नहीं, सिली मिस्टेक नहीं है, आपका मिस इंटरप्रिटेशन है, आपकी रीडिंग स्पीड अच्छी नहीं है। तो आपको अभी बचे हुए दो दिन में पढ़ने की जगह अब आपको इस चीज़ पे काम करना चाहिए। आपको लाइंस को, आपको एनसीईआरटी की लाइंस रीड करनी चाहिए और उनको इंटरप्रेट करना चाहिए। या प्रीवियस ईयर जेई के क्वेश्चंस हो गए या ओलंपियाड के क्वेश्चंस हो गए, बहुत ज़्यादा तो नहीं करने चाहिए। बेस्ट है कि आप एनसीईआरटी के कुछ पेज उठाएं, <clears throat> ठीक है, और हर दिन 30 से 40 मिनट उसको पढ़ें, हर सब्जेक्ट के, फिजिक्स हो गई, केमिस्ट्री हो गई, मैथ्स हो गई, कोई भी टॉपिक जो आपको अच्छा लगता हो, उनकी लाइंस को फास्ट पढ़ो, फास्ट, धीरे धीरे नहीं पढ़ना, फास्ट पढ़ना है और हर लाइन का मीनिंग आपको इंटरप्रेट करना है और उसके ऊपर काम करो। तो ये दो दिन आपके लिए बहुत क्रूशियल है इस चीज़ को करने के लिए, क्योंकि पेपर में जब इन्फो आएगी तो आप में से बहुत सारे लोग डेटा को मिस इंटरप्रेट कर जाते हैं, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है और हम पढ़ क्या जाते हैं। इसी वजह से कई बार क्वेश्चंस में गलती हो जाती है, कंसेप्ट हमें आता है लेकिन फिर भी मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से आप क्वेश्चन को गलत करके आ सकते हैं। तो इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान दें, आपकी रीडिंग स्किल्स और इंटरप्रिटेशन स्किल्स को आपको इंप्रूव करना चाहिए। ये एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। So read NCERT for 40 to 60 minutes for remaining days and work on fast interpretation. So आपके जो दो दिन बचे हैं उन दिन में, ये स्पेलिंग गलत हो गई, फॉर रिमेनिंग डेज आना चाहिए। <laughs> तो आपके पास जो दो दिन बचे हैं उनमें आपको अपना थोड़ा सा रीडिंग और इंटरप्रिटेशन के ऊपर काम कर लेना चाहिए। वैसे काम शुरू से होता है बट कोई बात नहीं, जितना भी कर सकते हो आप अभी दो दिन के अंदर आराम से एनसीईआरटी की लाइंस पढ़ें, उनका मतलब निकालें, देखें कि आप सही पढ़ पा रहे हैं या फिर नहीं पढ़ पा रहे हैं चीज़ों को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओवर थिंकिंग ये एक बहुत बड़ा रीजन है, कई स्टूडेंट्स आते आते क्वेश्चन को गलत करके आते हैं। एक क्वेश्चन आया, बहुत सिंपल सा था, डायरेक्ट आपको कंसेप्ट आता था और वैल्यू रखते आपके आंसर आ गए। अब आप सोचते हो यार ये तो JEE ADVANCED है, JEE ADVANCED इतना सीधा क्वेश्चन कैसे पूछ लेगा? नहीं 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 नहीं, कुछ तो लोचा है ना, कुछ तो लोचा है। बस वो जो लोचा होता है ना, वो लोचा ही आपकी बैंड बजा के आता है। आप क्वेश्चन को आते हुए क्वेश्चन को गलत करके आते हो, तो ओवर थिंकिंग नहीं करनी है। हाँ भाई, JEE ADVANCED भी आसान क्वेश्चन पूछ सकता है, JEE ADVANCED भी पेपर बैलेंस बनाता है। तो 18 में से आपके 2 या 3 क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकते हैं। आप ऐसा क्यों सोच रहे हो कि हर क्वेश्चन आपको घुमाकर ही पूछा जाएगा? So advanced do ask easy questions, don't overthink. अगर आपको अपना कंसेप्ट पे भरोसा है, कॉन्फिडेंस है कि आपने जो पढ़ा है वो सही है, आपको चीज़ आती है, तो उसको वैसे ही करके आए, क्योंकि आप देख सकते हैं उठा के इतिहास गवाह है, एडवांस्ड में आसान क्वेश्चंस भी आते हैं। तो ओवर थिंकिंग ना करें, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस भी कभी-कभी मिलते हैं, तो जैसा आपका कंसेप्ट है वो अगर सॉलिड है, स्ट्रांग है, तो आराम से उस क्वेश्चन को करके आए। समझ गए? चलिए next is gap between papers. जो पेपर्स के बीच, बीच, बीच में गैप होता है वो ये डिसाइड करता है कि आपका अगला पेपर कैसा होगा। देखो, जिन लोगों का फर्स्ट पेपर खराब हो जाता है वो इसी टेंशन में जीते रहते हैं कि मेरा सेकंड पेपर भी खराब हो जाएगा <clears throat> और वो होता है क्योंकि आपने मेंटेलिटी बना ली है, आपने डिसाइड कर लिया है कि भाई आपका पेपर 1 खराब हुआ है तो आपका पेपर 2 भी खराब होगा। और वो इसलिए खराब होता है क्योंकि उस पूरे टाइम फ्रेम के अंदर आप ये सोचते रहते हो कि पेपर 1 मैंने ये गलती कर दी, वो गलती कर दी, एक आदमी बोलता है इसका क्वेश्चन ये आ रहा है, इसका आंसर ये आ रहा है, आप बोल रहे हो वो आ रहा है। तो इस, इस डिस्कशन में पड़े ही ना, पेपर 1 से पेपर 2 का जो टाइम है, देखो पेपर 1 गुजर चुका है, वो आपका पास्ट है, पेपर 1 इज पास्ट। आप कितना भी सोच लो, आप किसी से कितना भी डिस्कस कर लो, आप अब वहां पे कुछ भी नहीं बदल सकते हो। हाँ, आप पेपर 2 में बहुत कुछ बदल सकते हो, और अगर आप इस डिस्कशन में चले गए हो तो आप बदल रहे हो, आप अपने पेपर 2 को खराब करने की तरफ जा रहे हो, वो आपको नहीं करना है, ठीक है। कोई डिस्कशन नहीं करना है, अपना कॉन्फिडेंस बना के रखें कि मेरा पेपर 1 हो गया, मैंने अपना बेस्ट दिया और अब पेपर 2 में भी मैं अपना बेस्ट दूंगा। तो जो बीच वाला गैप है उसमें आप रिलैक्स कर सकते हैं, कुछ छोटा मोटा हल्का फुल्का खा पी सकते हैं, बहुत हैवी मत खाना वरना नींद आने के बहुत बहुत चांसेस रहेंगे आपके पास। किसी से डिस्कशन में नहीं पड़ना है, आप एक अलग थोड़ी सी एकांत जगह जाके वहाँ पे बैठ सकते हो, म्यूजिक सुन सकते हो, थोड़ी देर नैप लेना चाहो तो आप नैप ले सकते हो ताकि आप रिफ्रेश होकर वापस से अपने सेकंड पेपर की तरफ मूव कर पाएँ। लेकिन आपको किसी से भी डिस्कशन में नहीं जाना है, चाहे पापा का फ़ोन आए, चाहे भाई का आए, चाहे किसी का फ़ोन आए, पेपर कैसा हुआ, बोला हो गया जैसा होना था, अभी मेरा पेपर 2 बाकी है तो शाम को बात करेंगे। Straight forward, phone switch off करके भी आप बैठ सकते हो, किसी से बात नहीं करनी है। जब तक आपका काम खत्म नहीं होता तब तक आपको डिस्कशन नहीं करना है। पेपर 2 देने के बाद आपको जिससे जो डिस्कस करना है वो आप डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन जो बीच का टाइम है इसको आप बहुत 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 अच्छे से यूज करें। तो ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। एक और छोटी सी बात, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके आते हैं उनके ऑप्शंस को बहुत सोच समझ के टिक करें, रिवर्स अप्रोच पे काम करें। अगर उसमें पूछा which of the following is correct और आपको लग रहा है कि यार ये ऑप्शन करेक्ट है, तो जो ऑप्शन आपको लग रहा है उस पर एक बार और सोचो ये देखो कि यार कोई ऐसा केस है जहां पर ये इनकरेक्ट हो सकता है। अगर आपसे करेक्ट पूछा है तो आप वो केस देखो जहां पर वो इनकरेक्ट हो सकता है। अगर आपसे इनकरेक्ट पूछा है तो आप वो केस देखो जहां पर आपको वो ऑप्शन क्या हो सकता है, करेक्ट हो सकता है। अगर आपको वो ऑप्शन मिल गया जहां पर इनकरेक्ट ऑप्शन करेक्ट हो सकता है तो वो आपका आंसर नहीं है। रिवर्स अप्रोच पे जरूर काम करें। और अब टाइम ऐसा आ चुका है कि आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है, आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी है, आप अपने ऊपर भरोसा रखें, आप अपना बेस्ट देकर आएं, बाकी सब छोड़ दें पेपर के ऊपर, भगवान के ऊपर, मस्त होकर कूल होकर पेपर देकर आएं। आपको टेंशन नहीं लेनी है, लोड नहीं लेना है। आप जितना ज़्यादा लोड फील करोगे आपकी एफिशिएंसी उतनी ही कम होती जाएगी। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपने अच्छे से तैयारी की है, आपने मेहनत की है, आपने जितना सीखा है उस पर कॉन्फिडेंस रखो। आपको 100% पेपर करने की ज़रूरत नहीं है। पहले अपना एक टारगेट अटेम्प्ट रखो कि इतने क्वेश्चन करने हैं, उतने क्वेश्चन करने के बाद आपके पास टाइम बचता है तो फिर आप और क्वेश्चन की तरफ मूव करें, अदरवाइज आप अपने नेक्स्ट सब्जेक्ट की तरफ मूव कर सकते हैं। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, कई लोग सोच के चलते हैं केमिस्ट्री में 40 मिनट में निपटा लूंगा और जो टाइम बचेगा उसे मैथ्स फिजिक्स में यूज़ कर लूंगा, लेकिन उसके लिए आप प्लान बी भी रखें। ये आपका प्लान ए है। प्लान बी, अगर केमिस्ट्री 40 मिनट में नहीं हुई तो हो सकता है उसको टाइम ज़्यादा लग जाए, उसका पेपर थोड़ा रिलेटिवली डिफिकल्ट हो, तो फिर आप ध्यान रखें कि आपको 50 मिनट भी देने पड़ सकते हैं, 55 मिनट भी देने पड़ सकते हैं, और उसका बैलेंस फिर आपको फिजिक्स और मैथ्स में भी बनाना होगा। तो मैं आपसे कह रहा था कि प्लान ए और प्लान बी दोनों होने चाहिए, क्योंकि जनरली क्या होता है, हम प्लान ए बना के जाते हैं और प्लान ए एग्जीक्यूट नहीं हो रहा होता है तो हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, हम डीमोटिवेट हो जाते हैं और उस वजह से हम अपने पेपर को खराब करके आ सकते हैं। तो प्लान ए के साथ साथ आपके पास एक रेस्क्यू प्लान, प्लान बी भी होना चाहिए कि अगर मेरे प्लान ए ने ठीक से काम नहीं किया तो मैं प्लान बी को ऑपरेट कर सकता हूं। बाकी आप लोग सभी समझदार हैं। मेरी तरफ से और etoosindia की तरफ से आप सभी को best of luck for JEE ADVANCED 2022, sorry 2021, और you are going to rock it.